सृष्टि महाप्रलय, सृष्टि महाप्रलय उसी प्रकार चलते हैं जैसे दिन रात दिन रात का क्रम चलता है। महाप्रलय अवस्था वह होती है जिसमें सृष्टि का मूल उपादान कारण प्रकृति की साम्यावस्था होती है, जिसमें सत, रज और तम गुण इनएक्टिव होते हैं। सर्वप्रथम जब ईश्वर की सृष्टि निर्माण की इच्छा होती है तो उस चेतन तत्व से नियंत्रित और उत्पन्न परा Om रश्मि प्रकृति की साम्यावस्था को भंग कर देती है, जिसमें सत और रज गुण एक्टिवेट हो जाते हैं और प्रकृति की इसी स्थिति को काल कहते हैं। सक्रिय काल के एक्टिव होने के बाद प्रकृति महत और फिर अहंकार और फिर मनस तत्व में परिवर्तित हो जाती है। इसके पश्चात परा Om रश्मि पश्यंती Om रश्मि पर परिवर्तित होते हुए अन्य छंद रश्मियों और प्राण रश्मियों की उत्पत्ति करती है, जिन्हें विभिन्न नामों से जाना जाता है, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे, जैसे व्याहृति रश्मियां, मांस रश्मियां, ऋतु रश्मियां, सूत्रात्मा वायु, धनंजय रश्मि इत्यादि। इसके पश्चात ये रश्मियां संघनित होकर पंच महाभूत बनाती हैं, आकाश, अग्नि, वायु, आपह, पृथ्वी। वर्तमान विज्ञान द्वारा जाने गए कथित मूलकण और quanta अग्नि महाभूत तत्व के अंतर्गत आते हैं। उसी प्रकार आयंस और एटम्स आपह महाभूत के अंतर्गत आते हैं। आकाश महाभूत यानी space, पृथ्वी तत्व यानी मॉलिक्यूल्स। इसके पश्चात ग्रहों और तारों का निर्माण होता है। तारों में नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया आरंभ होती है और आकाश गंगाओं का निर्माण होता है और सृष्टि उस स्टेज पर पहुंचती है जहां हम आज सृष्टि को देखते हैं। इसके पश्चात समस्त पदार्थों का विनाश होते हुए संपूर्ण तत्व अपने मूल उपादान कारण प्रकृति तत्व में परिवर्तित हो जाते हैं और उसी को महाप्रलय कहा जाता है।